दुनिया के सबसे ऊंचे Railway के मेहराबदार पुल पर भारत का झंडा लहरा रहा है। जी हां, ये चिनाब पुल है। यह पुल अपने आप में जबरदस्त है और यह दिन खास है। 13 अगस्त 2022 एक ऐसा दिन जब यह पुल पूरी तरीके से पूरा कर दिया गया। मेहराबदार पुल दुनिया का एकमात्र इतना ऊंचा पुल, तीन सौ उनसठ मीटर की ऊंचाई है, यानी एफिल टावर से भी ऊंचा यह पुल है। और यहाँ पर जो बंदोबस्त किए गए हैं, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पूरी व्यवस्था की गई है कि यहाँ पर एक क्रेन के जरिए फूल बरसाए जा रहे हैं और हम आपको ये खास दृश्य दिखा रहे हैं, खास नज़ारा दिखा रहे हैं कि किस तरीके से एक्साइटमेंट है। लेकिन इस पुल की अगर हम बात करें तो इसके लिए 13 अगस्त 2022 वाकई एक ऐसी तारीख है जिसका सब लोग इंतजार कर रहे थे। यहाँ देखिए, जिधर नजर डालिए भारत का झंडा लहरा रहा है। भारत का ये जबरदस्त पुल क्यों खास है? और एक और चीज हम आपको बता दें कि इस पुल के लिए 13 नंबर खास है, क्योंकि इस पुल की शुरुआत 13 नंबर से ही जुड़ी हुई है। आज जब यह पुल पूरा हुआ तब 13 अगस्त है। और इस बारे में हमने बात की यहाँ पर काम करने वाले इंजीनियर से और उनसे समझना चाहा कि 13 नंबर क्यों खास है।
भारत में जब कोई तेरह नंबर की बात करता है तो लोग कहीं ना कहीं घबरा जाते हैं। घबरा इसलिए जाते हैं, लोगों को लगता है तेरह नंबर अशुभ होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि नंबर तो नंबर ही है। और यहाँ पर एक संयोग है कि ChenabBridge की अगर हम बात करें तो तेरह नंबर से खास नाता है इस ब्रिज का। क्यों नाता है, किस वजह से ऐसा कहा जा रहा है, इस सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ तमाम लोग हैं। और तेरह नंबर की अगर हम बात करेंगे तो मलिक जी क्या कहेंगे, तेरह नंबर से क्या लेना देना है?
थर्टीन्थ एक्चुअली लकी डे है, it's not a lucky day. हमारा क्या है कि तेरह तारीख को हमारा पहला पुशिंग हुआ है, जिसको हम आज फख्र से बोल पा रहे हैं कि हमारा ब्रिज पहले पुशिंग हुआ। तेरह तारीख को ऐसे था कि तेरह अक्टूबर को यहाँ से एक एक्सकवेशन हुआ है, कोडियंट, जिसके लिए बहुत दिन से रुका हुआ था, लेकिन वो हो गया और वो सक्सेस भी हो गया। और तेरह, दो हज़ार तेरह से हमारा एक्चुअली मेन वर्क जो है वो भी काफ़ी रफ्तार पकड़ा है। तो एक्चुअली कभी मानता हूँ थर्टीन्थ is our there luckiest मतलब डेट है, लकीस्ट नंबर है। ऑल्दो जितने इंजीनियर हैं उनके योगदान इससे काफ़ी ज़्यादा था, तो तेरह नंबर जो है उसको कम पड़ गया और इंजीनियर्स का है योगदान ज़्यादा रहा। तो काम अगर करते रहेंगे ना तो आपको ये नंबर कुछ नहीं दिखता है, आपके योगदान ही दिखता है।
तो यहाँ पर आप समझिए शुभ अशुभ कुछ नहीं होता है, क्योंकि आप अपनी मेहनत और ताकत से चीज़ें खड़ी कर सकते हैं। और यहाँ पर जो स्किल दिख रहा है, जो चीज़ें दिख रही हैं, वो कुछ और ही कहानी बयां करती हैं। यहाँ पर और भी लोग हैं। भाई साहब क्या नाम है आपका?
प्रतीक।
प्रतीक जी, यहाँ जो तेरह नंबर की बात हो रही है तो बहुत से ट्रकों के पीछे लिखा होता है तेरह मेरा साथ रहे।
बिल्कुल बिल्कुल और ये ChenabBridge ये भारत के लिए गर्व का वो है तो यहाँ तेरह नंबर का अगर आप देखें तो एक शुभ नंबर यहाँ पे हमारी साइट के लिए वो हुआ है तो इससे हम लोग ये कह सकते हैं कि तेरह नंबर नंबर तो एक नंबर है, सिर्फ मेहनत का काम है जो आप आपका मेहनत करते रहें और उसके हिसाब से काम आपका पूरा होगा।
तो यहाँ पर आप समझिए, जब हम साइंस की बात करते हैं, इंजीनियरिंग की बात करते हैं, तो उसमें कोई भी चीज़ हम कह सकते हैं कि शुभ अशुभ नहीं होती है। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें अंधविश्वास हो। हर चीज़ विश्वास के साथ की जाती है, क्योंकि चीज़ों को समझने के बाद जो है सारे एक्सप्लोरेशन किए जाते हैं और उसके बाद काम किया जाता है। यहाँ पर और लोग भी हैं कि आप मानते हैं कि तेरह नंबर से कोई जो है लेना देना है इसका?
आ, उतना एक्चुअली अशुभ मानते हैं पब्लिक बट हम लोगों को वो अच्छा ही हुआ। जो भी काम इम्पोर्टेंट काम हुआ वो तेरह तारीख को ही चालू हुआ। वो सरप्राइजिंग है हम लोगों को। बाकी लोग मानते नहीं तेरह नंबर अशुभ बोलते हैं बट इधर हम लोग को शुभ लगा है।
तो तेरह नंबर शुभ है, आप क्या सोचते हैं?
इस साइट में जितना भी मेन वर्क था, जैसे डिज़ाइनिंग का फाइनलाइजेशन होना, वो 2013 में इन ऑल रिस्पेक्ट्स फाइनल हो गया था। हमारा एक्सकेवेशन स्टार्ट हुआ जो वो 2013 में बकल एंड से स्टार्ट हुआ। वो एक्सकेवेशन करके ही हमें आर्च की फाउंडेशंस तक पहुंचना था। वो बहुत मेन वर्क था जिसको स्टार्ट करना एक हिच था। वो 2013 में स्टार्ट हुआ। ये सब चीज़ें जब तेरह नंबर से लिंक होती गई तो हम कह सकते हैं कि इस ब्रिज के लिए बहुत लकी है। पर जैसे सर ने बोला कि उसके बाद तो हम जितने यहाँ पे इंजीनियर्स एसोसिएटेड हैं, उनकी मेहनत ने ही इस ब्रिज को आगे खड़ा किया है। उनका हार्ड वर्क, उनका डिलीजेंस, उनका प्रेजेंस जो उन्होंने इस ब्रिज के लिए किया है, वो तेरह नंबर बहुत पीछे रह जाता है। उसके बाद जो मेहनत है वो सबसे आगे आ जाती है। तो कह सकते हैं इसमें 2013 का जो है बहुत मेन रोल रहा है, थर्टीन नंबर के लिए कह सकते हैं।
तो तेरह नंबर को लेकर अलग तरीके के विचार हैं यहाँ पर। आपका क्या मानना है, क्या नाम है आपका?
Amrish Kumar, fabrication engineer, Konkan railway. तो मेरा मानना है कि नंबर कोई भी है, ये तो अनफॉर्चुनेटली तेरह नंबर को यहाँ काम स्टार्ट हुए हैं, मतलब लेकिन हमने सक्सेसफुल भी किए हैं। सारा श्रेय जो इंजीनियर्स का डेडिकेशन पे जाता है, सबने मिलके काम किया और डेडिकेशन के साथ किया। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि किस डेट को क्या किया, बट ये होता गया और हमने सक्सेसफुली ये सारे काम किए।
अच्छा, फैब्रिकेशन की बात करते हैं तो फैब्रिकेशन आम दर्शक को जरा समझाइए, फैब्रिकेशन होता क्या है? हमने कई जगह देखा है फैब्रिकेशन होता है यहाँ पे, और यहाँ पर भी फैब्रिकेशन का बड़ा रोल है, अहम रोल है। तो क्या है फैब्रिकेशन और क्यों इतना इम्पोर्टेंट है?
फैब्रिकेशन का मानना है कि आप बहुत सारी चीज़ों को जुड़ा के कोई चीज़ को बना रहे हैं तो उसको फैब्रिकेशन कहा जाता है। तो यहाँ पे जनरली क्या है कि हम वेल्डिंग को प्रोसेस यूज़ करके बहुत सारे पार्ट्स को यहाँ जॉइंट कर रहे हैं और एक स्ट्रक्चर बना रहे हैं, जैसे जो कि हमारा जैसे हमारा डेक स्ट्रक्चर है, तो उसमें बहुत सारे हमारे पार्ट्स हैं। तो हम उसको क्या करें, फैब्रिकेट कर रहे हैं, कट कर रहे हैं, उसको वेल्ड करके अपना जो भी हमारा स्ट्रक्चर है वैसा तैयार कर रहे हैं, तो उसको फैब्रिकेशन बोलते हैं।
यहाँ पर जो काम किया जा रहा है उसमें कोई दिक्कत ना हो। और एक और सज्जन हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो शुरुआत से ही इसमें लगे हुए हैं। क्या नाम है भाई साहब आपका और कब से आप जुड़े हुए हैं?
मेरा नाम है एलमन चिली टैगोर।
मैं 2005 से एसोसिएटेड हूँ ये प्रोजेक्ट में। मैं जब आया था इधर कुछ भी नहीं था। जब हमने फर्स्ट स्टार्ट किया था रोड, नया नया फॉर्मेशन रोड है प्रोजेक्ट के लिए, Railway ने रोड बनाया था नियर 14 किलोमीटर्स फ्रॉम कंतान से। रोड से आने के बाद इधर जो हमने फर्स्ट पाइलिंग स्टार्ट किया था, जो मटेरियल लाने का भी प्रॉब्लम था, से आप देखा होगा 40 किलोमीटर्स रियासी से कौड़ी आने के लिए रोड, वो टाइम पे सिंगल रोड था। फर्स्ट टाइम मैं ट्रांसफ़र होकर दिल्ली से आया था, रोड में ट्रैवल करके मैं ऐसा लगा ये रोड में और एक बार ट्रैवल नहीं कर सकता, ऐसा सिंगल रोड और पूरा डीप वैलीज था। ये वैलीज में हम लोग को जो इक्विपमेंट लेके आना है ये स्टेज में, इधर हेवी क्रेन्स लाना है, लाना है, तो ओ, बड़ा चैलेंज था। इसके लिए हम लोग रियासी में ऐड लेके उधर डिसमेंटल करके उसको पीस पीस में, पीस पीस को इधर शिफ्ट करके इधर फिर असेंबल करके काम स्टार्ट किया था स्टार्टिंग में। आ, इसे मेजर चैलेंज था एक्सकवेशन, जो हमने इतना स्लोप दिख रहा है 240 मीटर हाइट का कटिंग किया था, जो 2012 जुलाई में स्टार्ट किया था, बट वो 2013 से ही स्पीड पकड़ा। स्टार्टिंग में हमको बहुत प्रॉब्लम्स था। वो जितना अप्रोच रोड्स दिख रहे हैं आपको, हर बरम के लिए अप्रोच करना, वो नॉर्मल माइनिंग जैसा एक्सकवेशन नहीं है। सब लोग सोचते हैं एक्सकवेशन मीन्स नॉर्मल माइनिंग है, ऐसा नहीं है ब्लास्ट किया उठा के बाहर फेंक दिया, ऐसा नहीं है। इसके लिए प्रोफाइल मेंटेन करना है, स्लोप मेंटेन करना है, उसको डिज़ाइन स्लोप्स है जो 70 डिग्री 63 डिग्री स्लोप्स मेंटेन करना है, उसको स्टेबिलिटी देना है, रॉक बोल्टिंग ग्राउटिंग करना है, वो पूरा जो स्लोप्स डिस्टर्ब नहीं होने के लिए, ब्लास्टिंग का टाइम पे स्लोप डिस्टर्ब डिस्टर्ब नहीं होने के लिए प्लीज प्री स्प्लिटिंग करना है, आई मीन लाइट ब्लास्ट करना है, प्रोफाइल बनाना है। उसके बाद बाहर वाला को नॉर्मल ब्लास्टिंग से ब्लास्ट करके वो मक को ट्रांसपोर्ट करना है, हेवी हेवी डंपर्स को लेके डंपर डंपर्स में लोड करके हमने डंप यार्ड्स में शिफ्ट करके डंप यार्ड में डालना है। वो इसमें देखेगा तो रात को एक रोड रहता था, मॉर्निंग देखेगा तो दूसरा रोड। आई मीन एवरी बरम के लिए, एवरी स्ट्रेच के लिए हमको ऐसा नहीं है इतना हेवी डंपर्स मूव होने के लिए भी हमको इतना मोटरेबल रोड बनाना है। उसके लिए हमने वन वन एक टाइम पे इसमें 25 excavators near forty forty two heavy equipment चलता था। इसमें हम लोग डेली इंजीनियर्स ने दिन रात जो मिट्टी में मेहनत करके जो बनाया था स्लोप प्रोफाइल आपको ऐसा देखने में दिखता है। तो कोई भी बरम को या जिधर भी डिज़ाइन का हिसाब से लाइन लाइन में कटिंग करने के लिए उसको जो चिजलिंग करना, ड्रेसिंग करना, I mean rock bolting as per design, grouting, shotcreting, ये पूरा बहुत बड़ी मेहनत है, मेहनत किया हुआ।
तो बड़ी मेहनत है। और एक और चीज़, एक सवाल खड़ा होता है कि जब इस तरह के बड़े प्रोजेक्ट होते हैं तो तमाम लोगों का कहना है यहीं से मिट्टी खोदी नदी में डाल दी, बहुत सी जगहों पे ऐसा होता है। तो यहाँ पर एनवायरनमेंट के लिए आप लोगों ने किस तरीके से चीज़ों को मैनेज किया?
अभी आपको 215 मीटर का हाइट का स्लोप कट करने का है तो ये 80 80 डिग्री का स्लोप है, 77 से 80 डिग्री तक का स्टीप स्लोप है, जरूर मट्टी नीचे आ जाएगा। हम लोग पहला डिजाइन किया है, कैच ट्रेंच बनाया, नीचे जाके पहला कैच ट्रेंच मतलब ऊपर काटने का जो कुछ मट्टी आ जाएगा वो ट्रेंच में क्या आके गिर जाता था। बाद में उसको ट्रेंच जैसा ब-, मक थोड़ा बढ़ गया तो वो काम हमका कटिंग का काम रुक जाता था और वो मक को ट्रेंच को क्लीन करके फिर ट्रेंच को रिस्टोर करते थे। इतना ही नहीं, हम लोग को कंट्रोल ब्लास्टिंग किया है, इधर का डिज़ाइन किया है। कंट्रोल ब्लास्टिंग मतलब स्लोप से प्रोफाइल जैसा कटिंग का हमको चाहिए, प्रोफाइल चाहिए, उसका एग्जैक्ट प्रोफाइल करने के लिए हम लोग स्प्लिट ब्लास्टिंग बोलता है। स्प्लिट ब्लास्टिंग बोलता है तो एक वॉल वॉल स्ट्राइट लाइन में वॉल्स करने का पहला ब्लास्टिंग करने का पहले उसमें कम एक्सप्लोसिव लगा के उसमें वॉल्स में ब्लास्ट किया तो सिर्फ क्रैक आता है, वो लाइन एग्जैक्ट क्रैक आता है। वो क्रैक होने के बाद हम वो क्रैक से पाँच मीटर तक हम लोग कोई ब्लास्टिंग नहीं करता है। बाद में कंट्रोल ब्लास्टिंग का हम लोग डायरेक्शन थ्रो ब्लास्टिंग बोलता है, वो स्पेशल डिजाइन किया डिलाई डिलाई डिटोनेटर यूज़ करके। उसमें मतलब नदी का पार मट्टी नहीं फेंकता है, वो पहाड़ी का एक डायरेक्शन में पीछे फेंकता है, मतलब ब्लास्ट हो गई तो मट्टी दूसरा साइड में आता है, ऊपर भी नहीं आता है वो कंट्रोल ब्लास्टिंग में। और हम लोग टायर टायर रखते थे और मैट रखते थे उसको कंट्रोल करने के लिए। बाद में वो ब्लास्टिंग होने के बाद मक वो मक मकिंग करते थे, एक आधा बोल्डर आए तो वो ट्रेंच में जाते थे, बाद में वो भी निकलते थे। निकलने के बाद बाकी स्प्लिट लाइन से और पाँच मीटर का उसको चिजलिंग ब्रेकर से हम लोग ब्रेक करके निकलते थे। ये ब्रेकिंग होने का बाद हम लोग इमीडिएटली स्लोप का जॉइंट मैपिंग, जियोलॉजिकल मैपिंग करते थे। वो मैपिंग जाके आपको स्लोप पहले डिज़ाइन किया, उसका वैलिडेशन करते थे हम लोग। वैलिडेशन करके ये सही है डिज़ाइन और इधर का जॉइंट का सही जॉइंट के हिसाब से ये मैच होता है नहीं होता है वो चेक कर लेगा। कुछ फर्क पड़ता है तो आपको हम कमजोर है, बाद में हम लोग स्ट्रेंथनिंग करने के लिए रॉक बोल्टिंग करते थे उसमें। रॉक बोल्टिंग।
यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि बड़ा ध्यान रखा जाता था कि जैसा कि यहाँ दावा किया जा रहा है, अगर हम यहाँ पर नीचे देखें तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से नदी बह रही है और ऊपर ये पुल एकदम अंतिम चरण में है। जब ये पूरी तरीके से बन जाएगा तो निश्चित तौर पर ये अनोखा पुल है। ये अनोखा पुल इसलिए है क्योंकि भारत में वो क्षमता पैदा हुई है और अपनी क्षमता को उसने दिखाया है, क्योंकि भारत के इंजीनियर्स के लिए ये बड़ी फ़ख्र की बात है कि इस तरीके का जो पुल है, इस तरीके का जो स्ट्रक्चर है वो बनकर तैयार हो रहा है। तो आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो निश्चित तौर पर इस इलाके में एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है और ये बदलाव दिखने लगा है, यानी ये जो बदलाव है अब नज़र आ रहा है। कैमरामैन डी के शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, ChenabBridge.